हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कशन करने वाले हैं class four Hindi chapter four, पापा जब बच्चे थे। NCERT course के अंदर आता है ये रिमझिम पार्ट फोर, पापा जब बच्चे थे क्लास फोर का है। तो चलिए हम डिस्कशन करते हैं। पहले इसका सारांश हम जानेंगे। पापा जब छोटे थे तो उनसे अक्सर पूछा जाता था कि वे बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं। पापा का जवाब कभी एक जैसा नहीं होता। शुरू शुरू में वे चौकीदार बनना चाहते थे, क्योंकि जब पूरा शहर सोता है तब चौकीदार जागता है। फिर उनकी नज़र आइसक्रीम वाले पर गई और उन्होंने ठान लिया कि वे आइसक्रीम वाला बनेंगे। ठेले को लेकर घूमते हुए भी खूब आइसक्रीम खाएँगे। पापा के माता पिता उनकी इस बात पर खूब हंसे। एक दिन पापा ने रेलवे स्टेशन पर शटिंग करने वाले आदमी को देख लिया। फिर क्या था, उन्होंने कहना कहना शुरू किया कि वे बड़े होकर रेलगाड़ी के डिब्बा की सेटिंग करेंगे। इस पर किसी ने उनसे पूछा, फिर आइसक्रीम बेचने का काम का क्या होगा? पापा ने जवाब दिया कि वे सेटिंग करने वाला और आइसक्रीम बेचने वाला दोनों बनेंगे। जब उनसे पूछा गया कि वे दोनों काम एक साथ कैसे करेंगे, तो पापा ने जवाब दिया कि वह सुबह में आइसक्रीम बेचा करेंगे और उसके बाद स्टेशन चले जाएँगे। कुछ देर डिब्बे की सेटिंग करने के बाद फिर वे वे फिर आइसक्रीम बेचने आ जाएँगे। कुछ देर आइसक्रीम बेचकर फिर स्टेशन चले जाएँगे। सभी इस बात को बात को सुन के हंस पड़े, लेकिन पापा गुस्सा हो गए कि उनके ऊपर क्यों हंस रहे हैं। एक दिन अचानक पापा को वायुयान चालक बनने की सूझी। इसके बाद उन्होंने अभिनेता बनने की सोची। इसके अलावा वे जहाजी और वरवाहा भी बनना चाहते थे। अंत में एक दिन उन्होंने तय कर लिया कि वह असल में कुत्ता बनना चाहते हैं। उन्होंने बहुत जल्दी भौंकना भी सीख लिया, लेकिन वह अपने पैर से कान के पीछे खुजाना नहीं सीख पाए। इसके लिए वे कुत्ते के पास जाकर बैठ गए। उसी समय एक अजनबी फौजी अफसर उधर से निकला। वह खड़ा होकर पापा को देखने लगा। फिर उसने पूछा, यह तुम क्या कर रहे हो? पापा ने जवाब दिया जवाब दिया, मैं कुत्ता बनना सीख रहा हूँ। फौजी अफसर ने फिर सवाल किया, तुम कुत्ता बनना क्यों चाहते हो? तब पापा ने जवाब में कहा कि वह बहुत दिनों तक इंसान बनकर रह चुके हैं। इस पर फौजी अफसर ने उनसे पूछा, इंसान किसे कहते हैं? पापा ने कहा, आप ही बता दीजिए। इसके बाद अफसर यह कहकर चला गया कि इसके बारे में तुम स्वयं सोचो। पापा सोचने लगे। अचानक यह बात उनके समझ में आ गई कि वो रोज़ रोज़ अपना इरादा नहीं बदल सकते और अंत में उन्होंने तय कर लिया कि वो एक अच्छा इंसान बनेंगे।
एक दिन अचानक पापा को वायुयान चालक बनने की सूझी। इसके बाद उन्होंने अभिनेता बनने की सोची। सॉरी सॉरी रुको, थोड़ी रिपीट हो गई है, ऊपर नीचे थोड़ी हो गई। वो एक अच्छा इंसान बनेंगे। यहीं पर ख़त्म होती है ये पापा के कुछ बनने की आशा। तो ये चैप्टर फोर का सारांश था, उसके शब्दार्थ देखेंगे। शब्दार्थ में क्या क्या है। अक्षर प्रायः, पक्का यानी कि निश्चित, हैरानी यानी कि आश्चर्य, मज़ेदार यानी कि रोचक, अड़े रहे यानी कि टिके रहना या फिर डटे रहना, आवाना यानी कि खो, खोना, अचंभा यानी कि आश्चर्य, तय किया यानी कि निश्चय किया, अजनबी यानी कि अनजान व्यक्ति, वक्त यानी कि समय, इरादा यानी कि इच्छा। उसके बाद चलो चलते हैं क्वेश्चन आंसर की तरफ। पापा जब बच्चे थे उस चैप्टर की क्वेश्चन आंसर। पहली, तुम्हारे बात के अंदर पहला क्वेश्चन ये आता है, पापा ने जितने काम सोचो उनमें सोचे उनमें से तुम्हें सबसे दिलचस्प काम कौन सा लगता है और क्यों? मुझे वायुयान चालक बनना सबसे दिलचस्प काम लगा है क्योंकि वायुयान चालक बनकर मैं आसमान में उड़ने का मजा ले सकता हूँ। नेक्स्ट ख नंबर, क्या तुम्हें भी घर में बताया जाता है कि तुम्हें बड़े होकर क्या काम करना है? कौन कौन कहता है, क्या कहते हैं, क्या कहता है? हाँ, मुझे घर में भी बताया जाता है कि मुझे बड़े होकर क्या करना है। मेरी मम्मी कहती है मैं डॉक्टर बनूं, जबकि पापा कहते हैं कि मैं इंजीनियर बनूं। ग नंबर, अपने मम्मी या पापा से पता करो कि वे जब बच्चे थे तब बड़े होकर क्या क्या करने की सोचते थे। मेरे पापा जब बच्चे तब बच्चे थे तब उन्हें खेलने में बहुत मज़ा आता था, इसीलिए वो खिलाड़ी बनना चाहते थे। बाद में जब स्कूल में उन्होंने देखा कि सारे बच्चे टीचर का कहना मानते हैं तो उन्होंने टीचर बनने की सोची। फिर उन्हें लगा कि ड्राइवर बनने में तो बहुत मज़ा है, खूब घूमने का मिलेगा। फिर उन्होंने सोचा कि वह पुलिस वाला बनकर सब पर रोब गांठेंगे, रोब जमाएंगे। नेक्स्ट घ नंबर, अपने घर के किसी भी एक सदस्य के उसके काम के बारे में जानकारी हासिल करो। पहला, पता करो उनके काम को किस नाम से जाना जाता है। मेरी अंकल एक ऑफिस में काम करते हैं, क्लर्क के नाम से जाना जाते हैं, जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस काम को अच्छी तरह करने के लिए कौन-कौन सी बातें मालूम होनी चाहिए? उत्तर, उस काम को अच्छी तरह करने के लिए हिंदी और अंग्रेजी पढ़ना लिखना आना चाहिए, हिसाब किताब करना आना चाहिए, कंप्यूटर चलाने की जानकारी भी होनी चाहिए। नेक्स्ट सवाल, उन्हें अपने काम में किन बातों से परेशानी होती है?
उत्तर, जब वह किसी एक काम को कर रहे होते हैं और बीच में कोई दूसरा काम लेकर पहुँच जाता है, तब उन्हें परेशानी होती है। कहानी से आगे शुरू शुरू में पापा चौकीदार बनना चाहते थे। क नंबर, चौकीदार रात को भी काम करते हैं। इसके अलावा और कौन कौन से कामों में रात को जागना पड़ता है? उत्तर, अस्पताल में काम करने वाले व डॉक्टर और नर्सों को नर्सों को रात को जागना पड़ता है। ड्राइवर, पुलिस वाले, फौजी, कॉल सेंटर वाले भी रात को जाकर काम करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, पापा कई तरह के काम करना चाहते थे। ख नंबर क्वेश्चन क्या है? क्या तुम किसी व्यक्ति को जानते हो जो एक से ज़्यादा तरह के काम करता है? उस व्यक्ति के बारे में बताओ। उत्तर, मेरे पड़ोसी अंकल एक से ज़्यादा तरह के काम करते हैं। वे सुबह सुबह दूध बांटते हैं, फिर एक फैक्ट्री में ड्यूटी करने जाते हैं, शाम को गोलगप्पे की दुकान लगाते हैं। देन आओ खेले शेख चिल्ली कहता है। क्या शेख चिल्ली कहता है? और ये आपको खुद ही करना है, ठीक है? लेकिन मैं बोल देती हूँ कि शेख खेले शेख चिल्ली क्या कहता है। पापा अपने पैर से कान के पीछे नहीं खुजा पाते थे। आओ देखो, देखें तुम कौन कौन से काम कर सकती हो। एक खेल खेलते हैं। खेल का नाम है शेख चिल्ली कहता है। तुम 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 में से एक बनेगा शेख चिल्ली, जो शेख चिल्ली कहेगा बाकी सबको वैसे ही करना है। शेख चिल्ली इसी तरह के आदेश दे सकता है, जैसे कि फर्स्ट शेख चिल्ली कहता है अपने दाएं हाथ को सिर के पीछे से ले जाकर नाक को पकड़ो। देन सेकेंड पॉइंट, अपने दाएं हाथ को दाएं टांग के नीचे से ले जाकर दायां कान पकड़ो। थर्ड पॉइंट, शेख चिल्ली कहता है खड़े होकर झुको। फोर्थ पॉइंट, अपने हाथों से पैर को छुओ। फिफ्थ पॉइंट, सिर अपने घुटनों से लगाओ। ध्यान रहे तुम्हें केवल वही आदेश मानना है जिसके साथ जुड़ा हो शेख चिल्ली कहता है। अगर तुमने कोई और आदेश मान लिया तो तुम खेल से बाहर हो जाओगे। तो खुद ही करो अपने अपने बीच में एक ग्रुप बनाकर, ताकि आप लोगों को मजा आए। सोच विचार, अफसर के जाने के बाद पापा बहुत सोचते रहे। बताओ वो क्या क्या सोच रहे होंगे। सही का निशान लगाओ। यह अफसर आखिर है कौन? अब मैं रोज़ रोज़ अपना इरादा नहीं बदल सकता। कुत्ता बनना बड़ा कठिन काम है। ये फौजी अक्सर मुझ पर हंसा क्यों नहीं? बाकी सब तो हंसते हैं। इस अफसर को कुत्ता बनना नहीं आता, इसीलिए मुझे बहका रहा है। उसके बाद दोनों खाली स्थान दिया गया है जो हमें भरना है। उत्तर, यह आखिर अफसर है। अब मैं रोज़ रोज़ अपना इरादा नहीं बदल सकता। कुत्ता बनना बड़ा कठिन काम है। यह फौजी अफसर मुझे मुझ पर हंसा क्यों नहीं? बाकी सब तो हंसते हैं। इस अफसर को कुत्ता बनना नहीं होता, नहीं आता, इसीलिए मुझे बहका रहा है। देन नेक्स्ट, मुझे तो पता नहीं कि इंसान किसे कहते हैं। देन नेक्स्ट, मैं इंसान बनना चाहता हूँ। अगर के अगर उसके अंदर क्या क्या हमें करने को बोला गया है। पापा ने कहा, अपना ठेला मैं स्टेशन के पास ही खड़ा करूँगा। क नंबर, अगर तुम पापा की जगह होती तो ठेला कहाँ लगाती, ऐसा तुमने क्यों तय किया? उत्तर, स्टेशन के ही पास में भी ठेला लगाती क्योंकि वहाँ पर आइसक्रीम खूब बिकेगा। ख नंबर, अगर तुम रेल से सफ़र करोगी तो तुम्हें प्लेटफॉर्म और रेलगाड़ी में कौन कौन लोग नज़र आएँगे? उत्तर, यात्रीगण, कुली, गार्ड, सिपाही, टीटी, चाय बेचने वाले, समोसे बेचने वाले, किताबें और पत्रिकाएँ बेचने वाले आदि लोग नजर आएँगे। परिवार, परिवार के अंदर हमें क्या करने को बोला गया है यहाँ पर? पापा के पापा को दादा कहते हैं, इनमें तुम अपने घर में क्या कहकर बुलाओगी? तो यहाँ पर देखिए आप लोगों के लिए ऑलरेडी मैंने टेबल कर दी हूँ, तो ये आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। जैसे कि पापा के पापा को दादाजी, माँ के पापा को नाना जी, पापा की माँ दादी जी, माँ की माँ नानी जी, पापा के बड़े भाई ताऊ जी, माँ के भाई मामा जी, पापा के बहन बुआ जी, माँ की बहन मौसी जी, पापा के छोटे भाई चाचा जी, बहन के पति जीजा जी। Then next, एक शब्द के बदले दूसरा। पापा को वायुयान चालक बनने की सूची, इसके बाद उन्होंने अभिनेता बनने की सोची। इसके अलावा वो जहाज भी बनना चाहते थे। ऊपर के वाक्यों में उन्होंने और वह का इस्तेमाल पापा की जगह पर हुआ है। हम अक्सर एक ही शब्द को दोहराने की बजाय उसकी जगह किसी दूसरे शब्द का इस्तेमाल करते हैं। मैं, तुम, इस भी ऐसे ही शब्द है। क नंबर, पाठ में से ऐसे शब्दों को पाँच उदाहरण छांटो। उत्तर, उनसे, उनका, मैं, उन्हें, तुम। नेक्स्ट, इनकी मदद से वाक्य बनाओ। उनसे, उनसे पूछकर बताओ। उनका, उनका छोटा भाई पढ़ने में बहुत तेज है। नेक्स्ट, मैं, आज मैं स्कूल नहीं जाऊँगा। उन्हें, उन्हें आदर दो। तुम, इस वक्त तुम कहाँ जा रहे हो? अगर इसके अलावा आपके मन में कोई और वाक्य है तो आप वो लिख सकते हैं, लेकिन ठीक होना चाहिए वाक्य। कौन किसमें तेज? सभी बच्चे और बड़े किसी न किसी काम में माहिर होते हैं। कोई साइकिल चलाने में होशियार होता है तो कोई चित्र बनाने में तेज होता है। तुम्हारे दोस्तों और परिवार में कौन किस काम में माहिर है, उनके नाम लिखो। यहाँ पर ऑलरेडी मैं कर चुकी हूँ, तो आप लोग देख लीजिए।
नेक्स्ट सवाल, तुम किन किन चीज़ों में माहिर हो यह भी बताओ। उत्तर, रोचक कहानियाँ पढ़ने में, खुलकर हंसने में, तरह तरह की आवाज़ बनाने में, दूसरों की नकल उतारने में, दौड़ने में और मुंह बनाकर लोगों को हंसाने में माहिर हूँ। कैसे थे पापा? नीचे लिखी पंक्तियाँ पढ़ो, इन पंक्तियों के आधार पर बताओ कि तुम पापा के बारे में क्या सोचती हो। पापा के पहले, पापा के पास जवाब हमेशा तैयार होता है। ऐसा लगता है कि पापा बहुत चतुर थे। ख नंबर, पापा का जवाब हमेशा अलग अलग होता था। ऐसा लगता है कि पापा बिना कुछ सोचे समझे बोलते थे। ग नंबर, मैं छोटे बच्चों को मुफ्त में आइसक्रीम दिया करूँगा। ऐसा लगता है कि पापा बहुत दयालु थे। Then घ, रात में करने के लिए होता ही क्या है? रात में मैं चौकीदारी करूँगा। ऐसा लगता है कि पापा बहुत मेहनती थे। तो यहाँ पर ख़त्म होती है पापा जब बच्चे थे चैप्टर की ऑल क्वेश्चन आंसर डिस्कशन और उसका सारांश और शब्दार्थ डिस्कशन। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको कैसा लगा वो भी कमेंट कर दीजिए। Thank you so much.